हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे। बच्चों आज हमारा जो चैप्टर है वो है Discount. दरअसल में profit loss में भी मैं इसको पढ़ा सकता हूँ और Discount अलग चैप्टर भी आप बोल सकते हो क्योंकि ये उसी का पार्ट है। ठीक है, profit loss का ही पार्ट कहिए तो बेहतर होगा। और अलग, क्योंकि बच्चे थोड़ा सा अलग कर देते हैं तो थोड़ा ज़्यादा अच्छा समझ में आ जाता है, बस इस वजह से मैंने इसको अलग नाम दे दिया है Discount. ठीक है, Discount को हम हिंदी में छूट भी कहते हैं और बट्टा भी कहते हैं। और बच्चे ये छूट या बट्टा क्या होती है वो अब आप सीखने वाले हो। बहुत बार आपने सुना होगा कि इस बुक पर कितने परसेंट छूट है, इस बुक पर कितने परसेंट Discount है। वो वाला ही Discount हम लोग पढ़ने वाले हैं कि वो किस किस तरह के Discount होते हैं और क्या-क्या इस पर सवाल बनाता है। और Discount तो सब लोग जानते हैं कि 200 की एमआरपी बुक है, 200 की एमआरपी किसी बुक पर है और दुकानदार ने बोल दिया 20% Discount दूंगा, तो आप उसका Discount निकाल पाते हैं कि 200 का 20% होता है सर, 200 का 20% 40 रुपये होता है और 40 रुपये का Discount, इसका मतलब मेरे को 160 में ये बुक पड़ेगी। तो बच्चों ये वही चीज़ है। तो ये जो 20% का Discount है इसकी वजह से आपके 40 रुपये बच गए। तो Discount कहीं ना कहीं एक दुकानदार का loss होता है, भाई loss ही है, मान लो 25 का Discount दे दे तो और ज़्यादा उसके घर से जा रहा है, 30% का दे देगा तो और जा रहा है। तो इसका मतलब जितना Discount बढ़ता है दुकानदार को घाटा चला जाता है, मतलब दुकानदार का लाभ कम होने लगता है। और जितना Discount ज़्यादा मिलेगा उतना ग्राहक को फायदा रहेगा, तो ग्राहक तो वहां से खरीदेगा जहां उसको ज़्यादा Discount मिले। तो बच्चों ये होता है Discount. ठीक है, चलिए अब शुरुआत करते हैं बच्चों पहले क्वेश्चन की। पहले क्वेश्चन, थोड़ी ब्राइटनेस बढ़ा दे ऐसा बच्चे बोल रहे हैं। तो बच्चों आ, मैं आपको ये समझाऊंगा कि ये क्या चीज़ है और ये क्या क्वेश्चंस हैं। ठीक है, चलिए तो अगर मैं देखूं कि बच्चों ये क्या सवाल है, पहले समझिएगा कि 30%, 20% और 10% के क्रमित बट्टे, बट्टे का मतलब Discount ही हो गया, और फिर उसके समतुल्य एकमात्र बट्टा बनाना है। इसका मतलब क्या होता है बच्चों? इसका मतलब ये है बच्चों, जैसे आप किसी दुकान पे छूट के लिए गए, मान लीजिए कोई चीज आपकी 100 रुपए की है, कोई चीज 100 रुपए की है, फिर आप जाते हैं और वो बोलता है कि भैया मैं इस पे तीस परसेंट छूट दे सकता हूं। बच्चों वैसे सामान्य बच्चा सोचेगा तीस परसेंट दे दी, फिर बीस परसेंट दे दी, फिर दस परसेंट दे दी, तो उस बच्चे को लगा कि यार तेरे को ये तो तीस, बीस, पचास और दस, साठ परसेंट की छूट मिल रही है। बेटा ये साठ परसेंट की छूट नहीं है। अगर तो ये फिर ये कितने की है सर? तो यही तो पूछा है कि ये साठ के बराबर ना हो के ये कितने परसेंट के बराबर है, इसको एक छूट बनाओ। ऐसे कह के दुकानदार आपका बेवकूफ बनाता है और वो कहता है कि देख वो तो तेरे को पचपन परसेंट ही छूट दे रहा है, मैं देख तेरे को तीस भी दूंगा, फिर उस पर बीस भी दूंगा, फिर उस पर दस परसेंट की छूट भी दूंगा। तो ग्राहक को लगेगा यार ये तो साठ परसेंट दे रहा है, वो वाला दुकानदार तो पचपन परसेंट ही दे रहा था, मैं तो इससे खरीदूंगा। ठीक है बच्चों, तो ये उस टाइप का सवाल है। तो अगर मैं देखूं तो बच्चों इसका ये बेवकूफ बनाने वाली बात क्यों है? क्योंकि एक, एक दुकानदार डायरेक्टली बोलता है कि पचपन परसेंट छूट दूंगा इस पे, तो अगर पचपन परसेंट छूट देगा तो चीज पैंतालीस रुपए की मिल जाएगी। भैया पचपन तो छूट में गए ना सौ में से, सौ का पचपन परसेंट पचपन, अब पचपन रुपए छूट में गए तो पैंतालीस रुपए की वस्तु मिल जाएगी बड़े इजी से, है ना बच्चों। पैंतालीस रुपए की चीज मिल गई। लेकिन यहां पर जो छूट है बेटा वो सौ पे पहले तीस परसेंट मिलेगी, फिर क्या आया सत्तर, और सत्तर पे फिर बीस परसेंट मिलेगी। अब सत्तर का बीस परसेंट होता है बेटा चौदह रुपए, तो चौदह रुपए और घट जाएंगे। मतलब ये जो छूट मिलती है पचपन वाली, ये तो पूरी इकट्ठी सौ पे मिलती है, तो ये जो मिलती है पहले सौ पे मिलेगी, फिर जो बचा उस पे बीस परसेंट मिलेगी, फिर जो बचा जैसे ये छप्पन बचा उस पे दस, तो बेटा इसका दस तो मात्र फाइव पॉइंट सिक्स रह जाएगा कि नहीं। ये फर्क है दोनों में। तो मतलब ये जो छूट है, जो धन बचता चला जाता है उस पर छूट मिलती जाती है। तो जरूरी सी बात है कि बीस परसेंट और दस परसेंट बार बार छोटा होता चला जाएगा, होता चला जाएगा कि नहीं। तो भाई वही चीज निकालनी है कि ये कितना छोटा हो जाएगा, वही चीज आपको बतानी है। तो मैंने क्वेश्चन का मोटो समझा दिया कि ये क्या है। तो जैसे हंड्रेड की चीज है और इस पर थर्टी परसेंट छूट मिले, तो बच्चा आप इसको ऐसे कहना कि सत्तर बटे सौ की मिल जाएगी वस्तु, यानी सौ भाई तीस परसेंट Discount का मतलब हानि होती है, तो सौ की चीज सत्तर में बेचनी पड़ेगी, और बीस परसेंट Discount को सौ अस्सी लिखा जाता है और दस परसेंट Discount को सौ नब्बे लिखा जाता है बच्चे। तो एक Discount कभी भी बनाना हो तो इस तरह के, इस तरीके से बनाएंगे। तो बच्चे सत्तर बटे सौ, ये बेटा कितना अस्सी बटे सौ, और ये बेटा कितना, नब्बे बटे सौ। क्या ऊपर हमेशा कम वाली संख्या ही रखेंगे? जी हाँ, क्योंकि छूट मिल रही है तो चीज कम ही हो रही होगी, जाहिर सी बात है, है ना बच्चों। तो अब देखो सत्तर, आगे मान लो और पांच परसेंट छूट आ जाए तो पिचानवे बटे सौ। तो आपको ये सौ शुरू में मानना है बस, ताकि मैं देख सकूं कि एक्चुअल Discount कितना है। बच्चों मैं इन सबकी गुणा करूंगा, आठ सत्ते छप्पन, नौ छिक्के चौ, पांच सौ चार आएगा। इन सबकी गुणा करोगे ऊपर वालों की तो नीचे दस आया। तो मैंने क्या देखा बच्चे, फिफ्टी पॉइंट फोर, यानी <clears throat> इस बात को गौर से समझना कि आपकी मैंने चीज कितने की मानी थी शुरू में, सौ रुपए की, और अब वो कितने की मिलेगी, फिफ्टी पॉइंट फोर रुपए की मिलेगी। तो भैया इतने रुपए की चीज इतने में मिल जाएगी, ये छूट कितनी हुई? Discount तो आपने बताया ही नहीं, ये तो ये बताया इतने में मिलेगी वस्तु। तो भाई Discount कितना हुआ, बट्टा कितना हुआ, वो देखना है ना मेरे को। तो भैया हंड्रेड में से फिफ्टी पॉइंट फोर घटा दोगे तो जो ये आया है ये छूट हुआ। तो आप कहोगे ये तो रुपए आया है, बेटा सौ इसलिए ही तो माना कि रुपए को ही परसेंटेज कह सको। तो ये आ जाएगा उनचास पॉइंट छह परसेंट। आपको समझ आया कि घटाते क्यों हैं लास्ट में सौ में से? बच्चों ये इसलिए घटाते हैं क्योंकि इससे ये हमें पता चला है कि इतने में तो वस्तु मिलेगी, इतने में तो हमें चीज मिलेगी, छूट कितनी रही। अगर मैं कहूं आपको ये पचास रुपए का पेन है, पचास रुपए का पेन है, और अगर ये मुझे तीस रुपए में मिले तो भाई छूट कितनी रही, बीस रुपए की। तो कैसे पता चली? पचास माइनस तीस, इसलिए ये ऐसा किया है। क्लियर बच्चों? क्लियर। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए साठ परसेंट का लगातार दो Discount देना है, ठीक है। तो वो हाँ, पिछले सवाल में बच्चों एक दुकानदार आपको पचपन की दे रहा था, एक इतने की, तो ये रही इतने की, तो पचपन वाला ज्यादा बढ़िया रहा ना आपके लिए। ये तो बेवकूफ बना रहा है, ये तो साठ नहीं है, ये तो इतना सा, इतना है, बल्कि पचास परसेंट की जो छूट दे रहा है वो भी बढ़िया है आपके लिए, ये तो उससे कम है ना बच्चों। चलिए ठीक है, अब देखो बच्चों दूसरे क्वेश्चन को देखो। साठ परसेंट का लगातार Discount देना किस एक Discount के बराबर है, किस एक Discount के बराबर है। अगर 60% का लगातार Discount दूं तो ये किस एक Discount के बराबर होगा, ये आपको बताना है। यानी पहला Discount भी 60%, दूसरा Discount भी 60%, हाँ जी दोनों Discount है बच्चों। अब आप खुद देखना तो भाई 100 रुपए की चीज है, 60% Discount दे रहे हो तो 100 रुपए की चीज को 40 में दे रहे हो, यहां भी 60% चीज है, वो 60% Discount है, इसका मतलब 100 की चीज को 40 में दे रहे हो। बेटा पहले तो ये 100 के सापेक्ष में देखने पड़ेंगे। तो अब मैंने देखा कि भैया पहले कम वाले को ऊपर रखते हैं, जब भी हम समतुल्य मतलब इन दोनों के बराबर एक Discount बना रहे हैं तो 40 यानी दो साठ साठ परसेंट के Discount है, वो टोटल कितने परसेंट का Discount होगा अगर एक Discount बनाऊं तो। तो भैया एक Discount ऐसे बनाते हैं बच्चों। हमने देखा भैया 100 रुपए की चीज मानी थी और हमें कितने में मिलेगी, फाइनली 16 रुपए में मिल रही है, तो भाई Discount तो बहुत बड़ा आया, तो Discount कितना रहा ये बताओ। तो भैया ये तो माइनस करना पड़ता है ना लास्ट में, हर बार यही तो सिखा रहा हूं। 84% का बेटा Discount हो जाएगा। कितना आसान है रे, है ना बच्चों, बहुत ही आसान है। चलिए <clears throat> नेक्स्ट बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि 10% और 20% के क्रमिक बट्टों के समतुल्य एक बट्टा बताओ। क्या ये भी वही चीज हो गया बच्चे? क्या ये भी सेम क्वेश्चन है? जी हाँ, बिल्कुल सेम टू सेम कॉपी है। बहुत बढ़िया बच्चों, तो इन दोनों को एक बनाना बेटा, 30 मत कह देना, ये 10% 20% आपके दोनों को एक बनाओगे 30% हो जाएगा, नहीं, ये कितना है एक्चुअल में, 100 मानते हैं शुरू में, है ना, 100 रुपए की कोई चीज है तो वो कितने में मिलेगी बच्चे, यहां से आएगा कि ये 100 का 90, ये 100 का 80, तो भैया नौ नब्बे बटे सौ और ये 80 बटे सौ, ये तो अब आप सबको मालूम ही है बच्चों। हमने देखा 100 की चीज 72 रुपए में मिल गई, तो Discount कितना रहा बेटा, Discount रहा 100 माइनस बहत्तर, ये तो करना ही है लास्ट में बच्चे, 28%। यानी जो हमें देखने में 30% Discount लग रहा था वो एक्चुअल में 28% है, ठीक है। तो दुकानदार ऐसा कह के बेवकूफ बनाते हैं आपका। चलिए तो Discount पे Discount दे रहे हैं जी, हम तो लगातार Discount पे Discount, बेटा Discount पे Discount यही होता है। चलिए क्लियर, आगे बढ़ते हैं। अगर वो डायरेक्ट 30 कह देता उसका क्या बिगड़ता, पर वो तो पॉलिसी है, देखने में 30 लगे लेकिन 28 ही है एक्चुअल में तो, है ना। चलो अब आप बेवकूफ तो नहीं बनेंगे, इतना तो पक्का है।
देखिए चौथा क्वेश्चन क्या है बच्चों? माइक खराब है, माइक दिक्कत कर रहा है क्या बच्चे? आवाज भर रही है क्या? मतलब क्या दिक्कत क्या है माइक में? यहां से थोड़ी सी, यहां से कम कर रहा आवाज को, यहां से शायद फट रही हो इसलिए बच्चे कह रहे हैं, और थोड़ा कम कर, चलो बस ठीक है। देखो बच्चों <clears throat> चौथा क्वेश्चन है, एक बार देखिए इस क्वेश्चन को, एक बार देखिए और मुझे लगता है कि आप समझ जाएंगे बहुत ही आराम से, बहुत ही आराम से समझ पाएंगे बच्चों। देखिए इस क्वेश्चन को एक बार, चलो लगा दे कमेंट पे। पांच सौ रुपए पर चालीस परसेंट के एक बट्टे तथा पांच सौ रुपए पर चालीस परसेंट का बट्टा तथा उतनी ही राशि पर तीस परसेंट तथा दस परसेंट का बट्टा, यानी पांच सौ रुपए पर देखो ये चालीस परसेंट है और ये देखने में चालीस परसेंट है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, ये देखना है दोनों में अंतर आएगा क्या? जी सौ प्रतिशत अंतर आएगा बेटा। चालीस परसेंट एक बार तो डायरेक्टली पांच सौ पे देना है, तो पांच सौ की चीज कितने में मिल जाएगी? चालीस Discount दूंगा तो बेटा साठ बटे सौ में मिल जाएगी कि नहीं जी? कितना हो जाएगा? यहां तो हमें तीन सौ में मिल रही है, तो भाई Discount कितना हो गया? Discount रुपए में ही देखना है बेटा इस बार, क्योंकि उसने रुपया ही दे दिए पूरे, तो भाई दो सौ रुपए Discount. अगर मैं चालीस परसेंट Discount दूं तो भैया ये आता है, और अगर मैं तीस परसेंट एंड टेन परसेंट Discount दूंगा तो बच्चा ये ना पहले समतुल्य बट्टा बना दो या सीधा ही कर दो कि पांच सौ रुपए पर अगर तीस परसेंट Discount दोगे तो सत्तर बटे सौ और दस परसेंट Discount दोगे बच्चा तो ये आएगा नब्बे बटे सौ, है ना? यही करोगे कि नहीं? जी बिल्कुल ऐसे ही करेंगे। आगे देखा बच्चों दो जीरो और कर, कट गई, नौ सत्ते तिरसठ, तिरसठ पंजे होता है तीन सौ पंद्रह। यहां पर वस्तु पड़ेगी ग्राहक को तीन सौ पंद्रह में, यहां तीन सौ की, तो ग्राहक को तो इसमें फायदा है, ये तीन सौ पंद्रह में मिल रही है बच्चों। तो मैं कहूंगा यहां Discount कितने का रहा, पांच सौ माइनस तीन सौ पंद्रह, तो भैया ये रहा दो सौ पिचासी रुपए, ओ सॉरी एक सौ पिचासी रुपए का, एक सौ।
पिचासी रुपए का Discount है। और ऊपर Discount कितने का था? 200 का था। कितने रुपए का डिफरेंस है रे? पंद्रह रुपए का डिफरेंस है बेटा, पंद्रह रुपए का डिफरेंस आया। यही उसने पूछा था कि कितने रुपए का डिफरेंस आएगा, पंद्रह रुपए का। कितना सिंपल सा सवाल है, है ना बच्चों, बहुत ही आसानी से समझ आ गया होगा ना। पंद्रह परसेंट नहीं है बेटा, इस बार रुपए का है, रुपए का अंतर होगा ना कि परसेंट का, क्योंकि इस बार पांच सौ रुपए दिया है। अगर वो परसेंटेज में अंतर पूछता तो मैं हंड्रेड पे लेता सारी चीजें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा, एक और सवाल दिया है Discount पे ही कि ये कैसा सवाल है बच्चा, जरा देखना। समतुल्य बट्टा बनाना आ गया है ना अब आपको, बहुत ही आसान सा मेथड है। और बच्चा ये समतुल्य यानी इक्विवेलेंट जो Discount बनाना होता है, इस टाइप के सवाल आपसे पूछे गए हैं जीडी में पहले, है ना। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, भाई आप सब किस राज्य से कमेंट करो। अरे बेटा पढ़ ले, राज्य का हिसाब लगाता रहेगा तो कैसे करेगा, है राज्य से है। चलो देखिए बच्चे, ये क्वेश्चन मैं बताता हूं। निम्नलिखित में से उपभोक्ता के लिए सबसे अच्छी छूट कौन सी है? यानी कंज्यूमर, कंज्यूमर मतलब ग्राहक, ग्राहक के लिए सबसे अच्छी छूट कौन सी है? बेटा जो ज्यादा Discount देगी वही ग्राहक के लिए सबसे अच्छी छूट है। अब मैं देखूं, और दुकानदार के लिए सबसे बुरी है, जिस पे ज्यादा छूट बने समझ लो दुकानदार गया पानी में, है ना बच्चों। तो ये दोनों छूटों को आपको एक छूट बनानी है। बच्चों जबरदस्त सवाल है, पचास परसेंट और पचास परसेंट इनके समतुल्य बट्टा यानी एक बट्टा बना दो इसको। कैसे बना सकते हैं? पचास परसेंट छूट पचास बटे सौ होगा भैया, पचास बटे सौ ही तो होगा, सौ की चीज पचास में, और फिर पचास की छूट फिर पचास बटे सौ होगा। बीस की छूट होती अस्सी बटे सौ करता, मालूम है आपको। और भाई सौ की चीज इससे पच्चीस में मिल रही है, तो छूट कितनी हुई भैया? छूट हुई सौ माइनस पच्चीस यानी पिछहत्तर परसेंट, यानी दो पचास पचास परसेंट मिले तो वो एक पिछहत्तर परसेंट बन जाता है। क्लियर बच्चों? नेक्स्ट क्या है? ये है साठ और चालीस की छूट है बच्चा, तो ये कितना है? इसको भी एक समतुल्य यानी सिंगल बट्टा बनाओ। साठ परसेंट छूट है बच्चा तो फोर्टी अपॉन हंड्रेड कर दूं, और फोर्टी परसेंट छूट है तो सिक्सटी अपॉन हंड्रेड। यही तो करते हैं कि नहीं करते बेटा? ट्वेंटी परसेंट छूट है एट्टी अपॉन हंड्रेड करते हैं। अब देखना डबल जीरो से डबल जीरो, डबल जीरो से डबल जीरो, तो सौ रुपए की चीज चौबीस में आई, लेकिन छूट कितनी हुई बच्चा?
100 माइनस चौबीस यानी छिहत्तर परसेंट। ओहो हो, इससे छिहत्तर परसेंट छूट आई। अब बच्चों ऊपर वाले से तो ग्राहक या इससे खरीदना चाहिए भाई, ये ज्यादा बढ़िया हुआ क्योंकि इससे 75% मिल रही है और इससे छूट 76% मिल रही है। अभी मैं तीसरा और देखूं बच्चों तो 100 70% छूट है बेटा, 70 की छूट है, तो इसको मैं क्या करूंगा, इसको 30/100 करूंगा क्योंकि 70 की तो छूट हो गई, मिलेगी कितने में, 30/100। यहां 30% छूट है तो ये 70/100 करेंगे बच्चों। तो कुल मिलाकर इससे वस्तु कितने में मिल जाएगी बच्चों, 21 रुपए में। तो यहां छूट, यहां Discount कितने का हुआ, 100 माइनस 21 यानी आपका 79%। ओ भाई ये तो सबसे अच्छा है ग्राहक के लिए, लेकिन अभी इसका तो पता ही नहीं है हमें, इसका तो पता, पता ही नहीं है बच्चों। तो ये एक खरीदे चार पाए, ये क्या चीज है बच्चों? इसका मतलब है कि एक का दाम दे रहे हो, चार चीज मिल रही हैं। अगर एक का दाम बच्चों ऐसे समझना, आ, एक का दाम दे रहे हो, तीन एक्स्ट्रा मिल रही हैं, तो भैया चार चीजें मिल रही है, तो एक का दाम कितना दे रहे हैं, 100 रुपए मान लो। और भैया 100 रुपए में ही तो चार चीजें मिल रही हैं, लेकिन एक का दाम बेटा चारों बराबर की ही हैं। जब ही तो एक चीज लो, एक चीज सेम चीज मिल रही है, यानी मैं पेन लेने जाऊंगा ना, एक का दाम दूं 100 रुपया और चार ले जाओ, तो इसका मतलब क्या है बच्चों, इसका मतलब क्या है, 100 रुपए में चार मिल रही है, जबकि चीज 100 रुपए की थी तो 100 में चार मिल रही है, 100 में चार मिल रही है, तो भैया चार मिल रही है, तो जो चीज है ना, वो जो एक चीज है जो 100 रुपए की पड़ती तो वो तो अब 25 रुपए की पड़ रही है, जो 100 रुपए की पड़ती ना वो 25 की पड़ गई, क्योंकि एक की कीमत 100 रुपया है। हमने ऐसा माना है बच्चों, 100 की जगह कुछ और भी मान सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हमें उस पे तीन फ्री, इसका मतलब 100 रुपया में चार मिल गई, तो चार मिल गई तो भैया एक की कीमत 25 पड़ गई, चीज 100 की थी लेकिन 25 की पड़ गई, तो भैया छूट कितने की हुई, 75% की छूट हुई। ये जो छूट है यहां पर 75%, तो भाई ये दोनों तो बिल्कुल बराबर हैं, पहला चौथा तो बिल्कुल एक जैसा है, अब इनमें आपको बताना है ग्राहक के लिए जो सबसे ज्यादा छूट दिला रही है वो है केवल और केवल थर्ड, केवल और केवल थर्ड। क्या आप इस बात से कुछ समझे हैं बच्चों? बहुत ही जबरदस्त और बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था, है ना बच्चों? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था। तो आपने देखा मैंने एक एक ऑप्शन को बहुत अच्छे से समझाया है आपको। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। ऐप नहीं चल रहा, कौन से बच्चे की समस्या है बच्चे जिसका ऐप नहीं चल रहा? बेटा हमारी कॉलिंग टीम पे आप कॉल करना, वो आपसे वीडियो मंगाएंगे, क्योंकि हमें इशू तब समझ में आता है जब आप वीडियो भेजते हैं कि दूसरे फोन से बना के हमें 10-20 सेकंड की वीडियो दे दे कि हमें पता लगेगा कहाँ से नहीं चल रहा। वो टेक्निकल टीम फिर आपका ऐप सही कराएगी अगर ऐसी कोई बात है, ठीक है। हैं बेटा प्लेयर टू में चला लो, जिसको दिक्कत हो रही है वो प्लेयर टू में चला लो। प्लेयर टू में एकदम जबरदस्त दौड़ रहा है और प्लेयर टू में क्वालिटी का ऑप्शन जो यूट्यूब पे सेट करके जाना उसी क्वालिटी में चलेगा, ठीक है। वहां ऑप्शन नहीं आता लेकिन वो यूट्यूब का ही है, सही है। तो जो यहां से आप सेट करके जाओगे उसी क्वालिटी में वहां देखोगे। चलो बच्चों ठीक है, आगे बढ़े। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ। किसी वस्तु का मूल्य 30% बढ़ाने के बाद उस पर 10% और 10% के दो क्रमिक बट्टे दिए जाते हैं। बेटा ये कैसा सवाल है कि अगर कोई चीज 100 रुपए की है, बच्चों ये सवाल ना Discount वाला जो चैप्टर है ये समझने का ज्यादा होता है, समझने का ज्यादा होता है बच्चों, इसमें ना थोड़ा सा समझने पे गौर करना पड़ेगा आपको, है ना। बेटा नंबर टीम का हमारी का है nine three double one seven three seven four six seven, और ये 9 बजे के बाद कॉल करना बच्चे तब मिलेगा, है ना। 9 से 6 के बीच आप कॉल कर सकते हो। चलिए अगर कोई दिक्कत है तो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आता हूं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे ये देखिए, 100 रुपए की चीज थी उस पर 30% बढ़ा दिया बच्चों, तो यानी 130 की कर दी। भैया 100 रुपए पे 30 बढ़ाओगे 130, फिर 130 पर अब जो छूट दी जा रही है बच्चों वो 130 पर दी गई 10% और 10% की। तो अगर पहला 10% दूंगा तो बेटा 90/100, फिर दूसरा 10% दूंगा तो 90/100, यही छूट है कि नहीं है? जी बिल्कुल यही छूट है। तो डबल जीरो से डबल जीरो, एक जीरो से एक जीरो, तो भैया गुणा कर लेता हूं, नौ निम इक्यासी, तेरह एकम तेरह, तेरह अट्ठे एक सौ चार और एक सौ पांच, और नीचे 10 का भाग है तो 105.3 रुपए की आएगी।
105.3 रुपए की आएगी। तो अंतिम रूप से वस्तु का मूल्य, वस्तु कितने की थी? 100 रुपए की थी। भैया इतनी कर दी, फिर छूट दे दी, तो फाइनली वस्तु से कितना रुपया मिला हमें? भैया ज्यादा मिला 100 से। कितना ज्यादा मिला रे? 5.3 ज्यादा मिला। तो 5 पॉइंट, भाई 100 पे तो सीधा परसेंटेज भी कह सकते हो, बढ़ाए घटाए, बढ़ाए जी बढ़ाए, अगर ये 100 से कम आता तो घटा होता, तो 5.33% बढ़ जाता है। साफ साफ उत्तर है बच्चों, देख लो। मैं फिर से एक बार समझाता हूं, जरा ध्यान से सुनो कि 100 रुपए की चीज थी, 30% बढ़ गई, 130 हो गई। फिर इस 130 पर 10-10% की दो छूट दी गई। 130 पर पहली 10% की छूट 90/100, फिर दूसरी 10% की छूट 90/100। तो इससे 130 की वस्तु 105.3 में मिल जाएगी। चीज कितने की थी एक्चुअल में? 100 की, और फाइनली कितने की मिल गई? 105.3 की। तो भैया ये तो फायदे में गया, कितना? 5.3% बढ़ गया रेट। तो भाई ये है, ये है बच्चों। सर बीच में गुणा का निशान नहीं है, जोड़ का है भाई वो। अच्छा पिछले वाले सवाल में कह रहे हैं बच्चे कि ये जोड़ का है, गुणा का नहीं है। बेटा वो कह रहा है फाइव फिफ्टी परसेंट Discount और फिर 50%, ये जोड़ वोड़ कुछ नहीं है बच्चों। वो कह रहा है दो फिफ्टी फिफ्टी के Discount है, बस ये कहना चाह रहा है, इसको जोड़ वोड़ पे मत ले जाओ आप, ठीक है। वो कह रहा है 50% Discount प्लस एक और Discount, इस बात का मतलब है वो। चलो और कोई बात, और कोई बात, चलिए ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन। सर मैंने सूर्य बैच लिया है, जब से अभी तक कोई दिक्कत नहीं आई, पर मेरा ऐप बहुत अच्छा चल रहा है। बेटा अच्छा चल रहा है तो मत बताओ, बहुत बढ़िया चल रहा है, सबका ही अच्छा चल रहा है, किसी एक आध परसेंट के में अगर दिक्कत आ रही है तो उसका सॉल्यूशन करेंगे। चलिए सुरेंद्र की सुन लो, रो रो कर बुरा हाल है। Ankit गुरुजी लागत, Ankit मूल्य और लागत मूल्य क्या होता है? बेटा Ankit मूल्य लागत मूल्य पे जस्ट अभी आ रहा हूं, बस जस्ट अभी आ रहा हूं, थोड़ी सी देर में, है ना, अभी आ रहा हूं, बहुत अच्छे से बताऊंगा, ऐसा बताऊंगा कभी भूलोगे ही नहीं, ठीक है। और कोई बात? SSC GD का नोटिफिकेशन, बेटा दिवाकर भैया मैं कह रहा हूं कि 9 जुलाई तक नोटिफिकेशन आ जाएगा, और अगर नहीं आया तो 10 जुलाई को हमारा एक बहुत बड़ा अभियान होगा जिसमें आप सब बच्चों का साथ चाहिए होगा मुझे, और हम हिलाने जा रहे हैं एसएससी की नींव को SSC GD के नोटिफिकेशन के चक्कर में। तो भाई 10 जुलाई को आप सब लोग इकट्ठे आ जाना, मैं निश्चित कह रहा हूं कि 10 जुलाई को अगर आप साथ आ गए तो वन नंबर पे ट्रेंड करेगा, और जब ट्रेंडिंग वन पे होती है तो हर चीज पर ध्यान दिया जाता है बच्चों, ठीक है, तो बिल्कुल ध्यान दिया जाएगा। तो एक बार आप 10 तारीख को सब साथ आ जाओ, चाहे एक घंटे के लिए ट्रेंड करा दो नंबर वन पर, पर करवा दो। और नंबर वन पे ट्रेंड होने के लिए चाहिए कि अलग-अलग स्टेट से बच्चे हों, सिर्फ एक रीजन से, पर्टिकुलर रीजन से ट्रेंड नंबर वन पे इंडिया में नहीं होता। तो आप तो SSC GD के बच्चों हर स्टेट से हो लगभग, तो पूरा बच्चों आप तब तक अपना ट्विटर इंस्टॉल डाउनलोड जो भी कुछ करना है कर लीजिए और थोड़ा चलाना सीख लीजिए, ठीक है। मुझे बस मेरे साथ दस हजार बच्चे चाहिए, कंटिन्यू चाहिए, और वो दो तीन घंटे लगातार पूरे मेहनत से आ जाना बच्चों, दस हजार बच्चे, और जो एक एक पांच सौ पांच सौ ट्वीट कर सके, निश्चित रूप से एक घंटे के अंदर में ट्वीट नंबर वन पे हमारा ट्रेंड करेगा, ठीक है बच्चों। और किस टाइम आना है बच्चे, टाइम क्या होगा, तो टाइम की आप टेंशन मत लो, मैं बता दूंगा। हालांकि दस बजे हम टाइम रखने जा रहे हैं, ठीक है बच्चों। दस तारीख को दस बजे ट्विटर अभियान रहेगा, बहुत जबरदस्त SSC GD के लिए, और उसमें हम कुछ बड़ा करने वाले हैं, ठीक है। लेकिन नौ जुलाई तक पूरी उम्मीद है कि नोटिफिकेशन आ जाएगा, ट्विटर बैन हो जाएगा। बेटा पराग ऐसी बात क्यों सोचते हो, अभी पहले देखो बैन वैन हो जाएगा, हो जाने दो यार, हम पे क्या पड़ रहा है, हमारा काम निकले है, हमारा काम निकल जाए फिर होता रहो बैन। क्या यार घस्सी बात करते हो आप। चलो अगले क्वेश्चन पे, यूट्यूब इधर की काउंटिंग नहीं दिख रही यार। चलो, एक दुकानदार किसी वस्तु की कीमत में, एक दुकानदार किसी वस्तु की कीमत में बीस परसेंट की वृद्धि करता है, फिर बीस परसेंट का बट्टा देता है। बेटा ये वही सवाल है जो हमने परसेंटेज में किया कि पहले बीस परसेंट बढ़ाया फिर बीस परसेंट घटाया, किसी की सैलरी बीस परसेंट बढ़ी फिर बीस परसेंट घटी। तो आप कैसे करते थे कि बीस परसेंट बढ़ाया एक सौ बीस हो गया, फिर बीस परसेंट का छूट दे दी अस्सी हो गया। भाई सौ की चीज थी, बीस परसेंट बढ़ाया फिर बीस परसेंट घटाया और अपॉन हंड्रेड। तो हमने देखा था बच्चे नाइन्टी सिक्स आ जाता है, सौ की चीज नाइन्टी सिक्स पे हो गई तो लॉस हो गया, लॉस हो गया भाई, लॉस हो गया, फोर परसेंट लॉस होगा। तो भाई ये क्या है, उसका लाभ प्रतिशत गलत लिख दिया है, यहां पर गलत लिख दिया है, और उसने उसका हानि प्रतिशत कर लीजिए, हानि प्रतिशत कर लीजिए, ठीक है, उसका हानि प्रतिशत कर लीजिए तो फोर, ये लाभ प्रतिशत ठीक है, क्योंकि माइनस में आ रखा है बेटा, तो उसका लाभ प्रतिशत फोर परसेंट लॉस को माइनस में कह सकते हो, सही है। लाभ पूछा इसलिए माइनस में उत्तर दिया है, तो माइनस फोर परसेंट से पता लग रहा है कि लॉस होगा ना कि प्रॉफिट, फिर ठीक है लाभ। चलिए बच्चे सवाल ठीक है एकदम, ओके ओके है जी, ओके है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चों, एट्थ क्वेश्चन पे जाता हूं।
Ankit मूल्य उसके लागत मूल्य से 40% अधिक Ankit कर दिया। बेटा अब जब नाम ही Ankit आ गया है तो मैं आपको बता देता हूं कि Ankit मूल्य होता है बच्चे, ध्यान देना मेरी बात पर, ये सवाल तो हो गया उसकी कोई टेंशन नहीं, पर यहां ध्यान दे लो नहीं तो फिर आप बहुत कुछ मिस कर रहे होगे। एमआरपी Ankit मूल्य को होता है मैक्सिमम रिटेल प्राइस, उसको ही हम Ankit मूल्य बोलते हैं। Ankit मूल्य जो आपकी बुक पर रेट जो डला रहता है, जो छपा मूल्य होता है, वही Ankit मूल्य होता है। क्या उससे कोई बड़ा मूल्य होता है बच्चों? ध्यान देना मेरी हर बात पे, क्या उससे बड़ा कोई मूल्य होता है? मतलब अगर एमआरपी पे आपकी बुक पे 500 रुपए लिख रही है तो क्या आप दुकानदार इसको इससे ज्यादा में बेच सकता है? सेलिंग प्राइस, तो सेलिंग प्राइस भी इससे कम ही होगा और कॉस्ट प्राइस भी इससे कम ही होगा। कॉस्ट होती है लागत, सीपी क्रय मूल्य, लागत, बेटा एक ही बात होती है। तो मतलब लागत होती है सीपी। तो भाई आप क्यों नहीं जी ज्यादा में बेच देते? बेटा वो वो तो एक अलग बात है, वो तो दुकानदार का ईमान ही बिल्कुल मर गया, वो तो एक अलग बात है। लेकिन 500 रुपए की एमआरपी है तो आप भी इतने बेवकूफ नहीं हो भैया, 500 लिख रहा है मैं इससे एक पैसा ज्यादा नहीं दूंगा, और ऊपर से क्या कहोगे कि मुझे Discount दे, Discount दे, तो वो कहेगा भैया इस पे 20% Discount ले जा भैया, तू ना माने, तू ले जा, तू भाई ले जा और जा यहां से, नहीं तो औरों को भी देना पड़ जाएगा तेरी वजह से। तो भाई 500 रुपए पे 20% ले और निकल। तो वो तो खुश होके आया, 500 पे जब 20% Discount लाया तो उसको तो चीज 80% की पड़ गई। तो भाई उसको कितने में मिली? 500 की चीज 400 रुपए में मिल गई, तो उसको तो 100 रुपए का फायदा हो गया बच्चों, है ना। या तो आप ऐसे निकालो 500 का 20%, 100 100 घटाओ, या फिर सीधा 80% निकाल दो, बात तो एक ही है बच्चों। अब ये जो 400 रुपए है ये बेटा सेलिंग प्राइस होता है, क्या एसपी होता है। जब भी Discount देने के बाद जो भी रेट आएगा वो सेलिंग प्राइस होगा, याद रहेगी ये बात। जो एमआरपी, जो Ankit मूल्य पर Discount दिया जाएगा, Discount को हटाने के बाद जो रेट आता है वो सेलिंग प्राइस होता है। क्यों? अरे भाई इस पेन पे एमआरपी लिखा था कुछ, उसने कहा भैया 10% है, तो 10% Discount है, 10% Discount काटने के बाद जो रेट होगा वो क्या होगा? वो सेलिंग प्राइस होगा। अब बच्चों फिर ये लागत क्या होता है सर? भाई दुकानदार 400 रुपए में, वो आपकी फूफी का बेटा नहीं है कि वो आपको 400 में लाया है 400 में ले जा, ना ना ना, वो खुद भी तो बचा रहा होगा या खुद का घाटा कर लिया होगा। वो कहेगा 400 में दे रहा हूं पर अब भी मैं ले रहा हूं, कुछ तो ले ही रहा है, इस पे नहीं ले रहा, खुद बताओ। तो आप कहोगे जी हाँ ले रहा होगा निश्चित, वो भी तो बैठा तड़के शाम तक, वो भी तो दुकान पे बैठा, उसने कही भैया मैंने तो इस पे ना, मैंने तो इस पे बीस रुपया बचा लिए, अब भी जा हो जा खुश। तो भाई ये जो तीन सौ अस्सी रुपया आया, बीस रुपया का अगर उसका प्रॉफिट और हटा दूं मैं, तो ये जो तीन सौ अस्सी है ना बच्चों, यही लागत मूल्य है। यानी दुकानदार का प्रॉफिट हटाने के बाद जो रेट आएगा वो उसका लागत कहलाएगा, वो उसका सीपी कहलाएगा। बच्चों क्या समझे आप? तो सीपी होता है अंतिम मूल्य और भैया लागत मूल्य, तो ये सबसे छोटा मूल्य होता है और ये सबसे बड़ा मूल्य होता है, ठीक है। और बीच में एक खेल चल रहा होता है। तो आप समझ गए सीपी क्या, एसपी क्या और एमआरपी क्या। बहुत सुंदर बच्चों, बहुत सही। अब आपको एक अच्छा खासा ज्ञान है अंकित मूल्य का, सेलिंग प्राइस का, लागत मूल्य का। चलो बच्चों, तो लागत पे तब पहुंच पाओगे जब दुकानदार का आपको प्रॉफिट पता चल जाएगा, नहीं तो लागत पे कभी नहीं जा पाओगे। चलो बच्चों, तो अब ये क्या है, एक अंकित मूल्य उसके लागत से, अगर मैं लागत को हंड्रेड मान लूं बेटा, लागत को यानी सीपी को अगर मैं हंड्रेड मान लूं, तो अंकित मूल्य उससे चालीस परसेंट अधिक है, तो सौ से सीधा कहो ना एक सौ चालीस होता है। तो भैया एमआरपी एक सौ चालीस हो गई, यही अंकित मूल्य है बेटा, छपा मूल्य भी कहते हैं इसको। फिर इस पे पता चला कि भैया बारह परसेंट लाभ प्राप्त करने के लिए उसे कितनी छूट देनी चा-, देनी चाहिए। तो बारह परसेंट दुकानदार को ज्यादा नहीं चाहिए, वो कह रहा भैया मुझे तो बारह परसेंट चाहिए मेरा, तो सौ रुपया सीपी था और बारह परसेंट चाहिए, तो दुकानदार को एक सौ बारह में बेचनी पड़ेगी कि नहीं? सेलिंग प्राइस यही होगा तभी तो बारह परसेंट लाभ होगा। भाई सौ रुपया की चीज को एक सौ बारह में बेचोगे तभी तो बारह परसेंट लाभ होगा। तो इसका मतलब है वस्तु पे एमआरपी एक सौ चालीस है और बेचनी इतने में है, तो छूट कितने परसेंट हो गई? तो भैया छूट यानी डिस्काउंट कितने परसेंट देना होगा, तो हमें पता चल गया कि एक सौ चालीस की चीज को एक सौ बारह में देना होगा। ये एक सौ बारह कहां से आया सर? अरे भाई पता तो है कि सीपी यानी हमारी सौ रुपए जेब से जा रहे हैं और मुझे एक सौ बारह कमाने, कह तो रहा है बारह परसेंट ही लाभ चाहिए बस, मुझे एक सौ बारह कमाने हैं। जबकि मेरा एमआरपी उसने बोल दिया था कि लागत से चालीस परसेंट अधिक है, तो लागत एक सौ, भैया एमआरपी एक सौ चालीस हो गया। तो यानी एक सौ चालीस किसी वस्तु का एमआरपी डला है, इस पे एमआरपी एक सौ चालीस डला है और दुकानदार कह रहा है एक सौ बारह में दूंगा ही दूंगा, इससे कम में नहीं, क्योंकि बारह परसेंट मुझे भी चाहिए।
चलो बच्चों, तो कितना छूट हो गया रे भाई, Discount देखो ना अट्ठाईस रुपए का हो गया। भाई हानि कैसे निकालें, कितने रुपए की हानि है? अट्ठाईस, तो Discount तो एक प्रकार से हानि है ना बच्चों। किस पे दिया गया है Discount, इस पे या इस पे? भैया एक सौ चालीस एमआरपी पे दिया जाता है Discount, तो एक सौ चालीस और गुणा सौ, और भाई उत्तर आ गया देखो चौदह दूनी अट्ठाईस, बीस परसेंट का आपको Discount देना पड़ेगा, तब जाके चीजें जो चाह रहे हो वैसी मिलेगी, वैसी पड़ेगी बच्चों। ये रहा आपका बिल्कुल सटीक उत्तर जो इस सवाल को समझने के लिए था। मुझे उम्मीद है कि मैं आपको दिमाग में अच्छे से इसको फिट कर पाया हूंगा, क्योंकि बच्चों दिमाग में फिट वाला सवाल था। अगर नहीं हुआ हो फिट तो टेंशन मत लेना, आगे अभी और उसका चलेगा, अभी तो उसका प्रोग्राम चल रहा है। अभी तो देखिए एक क्लास और होगी बट्टे Discount पे, कल कल की क्लास भी इसी पे होगी और परसों चलेगा नया चैप्टर। जो बच्चे बीच में जुड़े हैं वो परसों से बच्चों देखें, ज्यादा बेहतर समझ पाओगे। हालांकि Discount से भी समझ लेते हैं बच्चे, क्योंकि ये भी आज शुरुआत ही है, पर फिर भी परसों है हमारा रेशियो एंड प्रोपोर्शन, अनुपात समानुपात, बहुत ही शानदार चैप्टर और पढ़ाता भी शानदार हूं बच्चों उसको, है ना। चलिए, अस्सी रुपए Ankit मूल्य के छाता को अड़सठ रुपए में बेचा गया है। अस्सी रुपए की चीज को अड़सठ में बेचा गया है, तो भैया छूट कितनी है, Discount कितना है? बहुत ही आसान सा Discount है, बारह रुपए का Discount है। किस पर है Discount? इस एमआरपी पर यह Discount है, अस्सी पर, बारह बटे अस्सी गुणा सौ, ये हो गया उत्तर बच्चों। बारह रुपए की छूट किसके ऊपर? एमआरपी पर, तो नीचे एमआरपी आएगा बच्चों, जिस पर छूट दी गई है वो नीचे आता है। कभी आप अड़सठ ही नीचे रख दो, बीस चौके अस्सी, बीस पंजे सौ, चार से तीन बार मैं कह दूंगा सीधा पंद्रह परसेंट। बेटा ये एक प्रकार से जैसे हम परसेंट लॉस निकालते हैं ना कि अस्सी की चीज अड़सठ में जा रही है, तो कैसे लॉस निकालते हैं कि कितना डिफरेंस है, कितने का लॉस हुआ है वो ऊपर बटे किस पर, किससे जो आपका सीपी है वो नीचे लिया जाता है। तो यहां सीपी होता है जिस पर छूट दी गई है वो नीचे आता है और गुणा सौ होता है बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, टेंथ क्वेश्चन को देखिए। यदि एक भोजन मेज जिसका Ankit मूल्य छह हजार रुपए है एक ग्राहक को पचपन सौ रुपए में बेच दी जाती है। बच्चों क्या ये बिल्कुल सेम क्वेश्चन है जो अभी कराया है कि छह हजार की मेज है और पचपन सौ में बेच दूं तो मेरे को Discount कितना देना पड़ेगा रे, कितने की छूट मिली?
भाई देखो ये अपना हिसाब वाला क्वेश्चन है, मतलब अगर कोई कहे भैया 6000 एमआरपी मैं तो 5500 में दूंगा, और आपसे कोई पूछे भैया कितना Discount मिला परसेंट में बता दो, भाई घर का सवाल है घर का, तो 500 रुपया का Discount, लेकिन परसेंटेज में नहीं पता। और जबकि दूसरा चिल्लाता चिल्लाता आपसे हार गया कि 10% Discount ले जाओ, 10 ले जाओ, अब आप कह रहे हो मैं तो 500 का लाया हूं। ओहो, फिर देख रहे हो ये 10 भी बनेगा या नहीं बनेगा? भैया ये 10 भी बन रहा है नहीं बन रहा है? हमें 10 वाले से खरीदनी चाहिए थी या इससे खरीदनी चाहिए थी? इसने तो 500 का लालच दिखा दिया और 10% में हम सोच रहे थे यार थोड़ा सा ही तो बना है 10%। तो भाई ये वो वाला सवाल है ना, बेवकूफ बना रहा है फिर से। 500 रुपए की छूट कितने पे दी है बेटा? 6000 पे दी है, 6000 पे, और गुणा 100 और 3 जीरो देखो बच्चा ये कट गई, और क्या कट गया, 2 से 3 बार, 2 से 5 बार, पच्चीस बटे तीन, ओ हो हो लूट लिया रे, 8 से ही एक बटे तीन परसेंट ही दिया इसने तो, इसने तो इतना दिया, 10% वाला घना बढ़िया था इससे तो, इससे तो 10% Discount ज्यादा अच्छा रहता, 600 रुपया का तो मिलता, यहां 500 का ही है। चलो बच्चों, तो कुल मिलाकर ये परसेंटेज में चेक कर लो कि इतना परसेंट ही दे रहा है, ये बेवकूफ बना रहा है 500 दिखा के। चलो ठीक है बच्चों, आगे देखें, अगले सवाल पे आए बच्चों। जरा ये देखना, 11वां सवाल देखना एक बार। एक कमीज पर छूट दी जा, दी जा रही छूट पर लगभग क्या होगी, छूट दर क्या होगी, छूट कितनी होगी जिसका विक्रय मूल्य उसके Ankit मूल्य पर 109 रुपए की छूट काटने के बाद 576 हो। कोई ऐसा दमदार बच्चा है जो इस सवाल को खुद कर देगा बिना मेरी हेल्प के? तो बच्चों सवाल बिल्कुल आसान है, बहुत ही आसान है, ठीक है, बहुत ही आसान है, पर बच्चों एक बार इसको खुद पढ़ो, इतना सिंपल लगेगा ये तो कुछ भी नहीं था। चलिए देख लो, छूट पूछी है, विक्रय मूल्य उसके Ankit मूल्य का 109 रुपए की छूट काटने के बाद पांच सौ नौ छिहत्तर रुपए हो।
बेटा Ankit मूल्य पता नहीं है, लेकिन ये सेलिंग प्राइस है, सेलिंग प्राइस 576 है, ये बोल रहा है, ये पढ़ो तो सही। विक्रय मूल्य Ankit मूल्य पर 109 रुपए की छूट काटने के बाद 576। तो भैया एमआरपी यानी Ankit मूल्य कितना था, कितना था? 109 रुपए की छूट काटने के बाद ये था। तो इसका मतलब एमआरपी इससे 109 ज्यादा था। बेटा ये परसेंटेज में तो दिया नहीं है, ये तो रुपया में दिया है। तो एमआरपी कितना था रे भाई? ये था 685 रुपए। 685 रुपए था कि नहीं था? खुद बताओ बच्चों, क्या ये वाली बात समझ में ये आ गई तो सवाल खत्म हो गया, अब रही क्या गया? तो यही तो समझनी थी मेन बात, यही थी बच्चों। क्यों थी ये बात, फिर से बता रहा हूं कि विक्रय मूल्य पर, विक्रय मूल्य उसके Ankit मूल्य पर 109 रुपए की छूट काटने के बाद 576 आया सेलिंग प्राइस। 576 सेलिंग प्राइस आया 109 की छूट काटने के बाद। तो 576 पर 109 जोड़ दो, आपको पता चल जाएगी कि भैया ये था एमआरपी, क्योंकि एमआरपी तो बड़ा होता है सबसे, इससे बड़ा कोई मूल्य ही नहीं होता। बहुत बढ़िया। अब आपसे क्या पूछा है, तो ये छूट कितने परसेंट की है, परसेंटेज बता दो। अरे घना आसान है बालको, तो परसेंट छूट बता दो, वो तो पता ही है 109 रुपए की है। और किस पर नीचे बेटा एमआरपी होता है, जब भी छूट निकाल रहे हो तो नीचे हमेशा Ankit मूल्य आएगा, इसलिए तो निकाला ये गुणा 100। भाई खत्म हो गया सवाल। 109, तो इसको जरा काट पीट लेते, 5 से ही काट दूं 20 बार और 5 से एकम, और फिर ये कट गया, ये कट गया, पांच तिया पंद्रह, पांच सत्ते पैंतीस, एक सौ सैंतीस लगभग में आ रही है क्या? हाँ लगभग बोला है। तो भाई करना ही पड़ेगा यार, कुछ और जुगाड़ ही नहीं लग रहा इसका। 20 निम्मा 180, 20 एकम 20 और 2180, तो 109, हाँ ये तो, और 137 का भाग दे दो भाई। देख लो जरा कितनी बार जा रहा है, कितनी बार जा रहा है, 14 और 13, यानी कितनी बार जाएगा जरा भाग करके देख लो, पता लग जाएगी आपको। लगभग में छूट चाहिए, लगभग में उत्तर आ रहा होगा। तो क्या आ रहा है बच्चों, 15.99 आ रहा है। तो भैया अगर 15.99 आ रहा है, देखना भाई कैलकुलेटर से भाग दे के इसको, सोलह सत्ते एक सौ बारह, सोलह तीन अड़तालीस और बारह साठ, सोलह एकम सोलह और छह बाईस, हाँ तो लगभग 16 बार ही जाएगा, 15 बार 15.69 बेटा ये आ रहा है 15.69 यानी 15.69%, 69 या 9 कुछ है, 96 है, एक बार देखना।
नाइन सिक्स सिक्स नाइन, देखना जरा जरा देखो बच्चों, सिक्स नाइन नहीं होगा, हाँ फिफ्टीन पॉइंट नाइन बेटा ये आ रहा है फिफ्टीन पॉइंट नाइन, इसका मतलब है सोलह परसेंट, क्योंकि ये सोलह के आसपास होगा। फिफ्टीन पॉइंट नाइन परसेंट आ रहा है तो ये सोलह के लगभग हो गया, पंद्रह रुपया नब्बे पैसा हो गया ये, तो भाई सोलह रुपया ही बन गए पूरे पूरे, है ना। तो इस तरीके से हम इस सवाल को कर देंगे। तो लगभग में था बच्चे, कोई बात नहीं, बहुत बढ़िया सवाल था, है ना। थोड़ा सा दिमाग लगा लगवाते हैं बच्चों ये सवाल, है ना। बेटा क्वेश्चन तो ब्लैक नहीं दिख रहा, अक्षय ब्राइटनेस बढ़ा लो, मेरा चेहरे का क्या करोगे, रोज तो देखो इसे, ठीक है। आपको क्वेश्चन साफ दिख रहा है, बात खत्म हुई यार। देखो बारहवां क्वेश्चन, हम तो यार जैसे हैं ठीक है। ये देखो, किसी वस्तु को उसके Ankit मूल्य पर चौदह परसेंट का बट्टा देकर उसे तीन सौ सतासी रुपए में बेच दिया, Ankit मूल्य बताओ, इसका Ankit मूल्य बताओ। ये तो आपका सेलिंग प्राइस है बच्चे, ये तो आपका सेलिंग प्राइस है, ये आपका छूट है यानी Discount है। और बेटा मुझे एमआरपी बताना है। आप एक बात बताओ जरा, एमआरपी ज्यादा आएगा या कम आएगा, बस इतनी सी बात बता देना। आपको सेलिंग प्राइस पता है तो एमआरपी बड़ा होगा सेलिंग से या छोटा? बेटा एमआरपी तो सबसे ही बड़ा होता है, उससे बड़ा कुछ नहीं होता दुनिया में, याद रख लेना। तो एमआरपी बड़ा करना है यानी आपको सेलिंग प्राइस की हेल्प से एमआरपी लेके आना है, तो भाई इससे बड़ा आएगा। तो चौ-, और देखो उत्तर भी सारे ही तो बड़े आ रहे हैं, तो चौदह परसेंट का बट्टे का मतलब होता है सौ की चीज छियासी में दे दी आपने, सौ की चीज छियासी में दे दी, तो बड़ा कैसे करें? तो भैया बड़े की गुणा कर लो भाग छियासी का। यहां गलती से भी एक सौ चौदह मत कर देना, कभी यहां एक सौ चौदह बटे सौ कर दो, बस उत्तर आ गया बच्चों, भाई उत्तर आ गया। अरे ये छियासी परसेंट की वैल्यू, अरे और भाई सौ परसेंट की वैल्यू बतानी, बात ऐसे समझ लो चाहे तो, या ऐसे समझ लो, जैसे मन करे वैसे कर लो सवाल को, पर कर लो। तो भाई कितनी बार जा रहा है ये, ये कितनी बार जा रहा है, काटना पड़ेगा क्या? दो से तैतालीस बार, दो से पचास बार। क्या ये तैतालीस से कटता है रे भाई? कटेगा क्यों नहीं, कटेगा। ये कितनी बार? नौ बार। पचास निम्मा साढ़े चार सौ रुपया। ये रहा आपका उत्तर, ये रहा आपका उत्तर साढ़े चार सौ। खत्म कर दिया सवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई, एक और सवाल लेते हैं। यहां पर क्या सेम क्वेश्चन आ गया फिर से? जी बिल्कुल कॉपी आ गया ये तो।
एक व्यापारी एक वस्तु के Ankit मूल्य पर चौदह परसेंट की छूट देता है, यदि वस्तु का विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस है ये रहा और ये इतना Discount दिया, Ankit पर Discount दिया, तो Ankit तो बड़ा होता है, एमआरपी तो बड़ा होता है, फिर से बड़ा लाओ, सेलिंग प्राइस दिया है तो इससे बड़ा ही आएगा और चौदह परसेंट है तो फिर सौ बटे छियासी होगा, बड़ा करना है तो रे। चलो भाई दो से काटो तैतालीस बार, दो से पचास बार, इस बार कितनी बार कटेगा, तो ये पंद्रह बार कट रहा है, पंद्रह ती पैंतालीस, हाँ बिल्कुल पंद्रह बार, पंद्रह पांच पिछहत्तर, साढ़े सात सौ रुपया उत्तर, ये रहा एमआरपी। चलो कहाँ ये रहा भाई, घना आसान है, है ना। चलो बिल्कुल सेम कॉपी सवाल था बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जरा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जरा। एक फोटोग्राफर एक कैमरे की विज्ञप्ति पर मूल्य दस परसेंट की छूट देता है। दस परसेंट की छूट कैमरे के विज्ञापित मूल्य, विज्ञापित मूल्य को आप अपना जो है ये कह सकते हो, एमआरपी कह सकते हो एक प्रकार से। तो उसे कैमरे पर कितना मूल्य Ankit करना चाहिए कि जिसका लागत छह सौ रुपए हो, तो भाई और लाभ भी बीस परसेंट। तो सवाल थोड़ा सा बढ़ा दिया बच्चे, एक बात जान लो, एक तो आता है लागत दिया हो और हमें एमआरपी लाना हो, बच्चों ध्यान देना, लागत दिया हो एमआरपी लाना हो, और एक होता है बच्चे कई बार एमआरपी देगा और लागत लाना होगा। बहुत काम की बात बता रहा हूं और ये सवाल कभी आपके गलत नहीं होंगे, बहुत ध्यान से सुनना। अगर आपको लागत दिया हो एमआरपी निकालना हो तो इसका मतलब लागत है बहुत छोटा मूल्य है, क्योंकि लागत, लागत कितनी सी आई होगी इसमें, है ना, लेकिन इस पे एमआरपी कितना डाला है, उसमें भैया Discount भी देना है, उसमें profit भी देखना है, सब कुछ ध्यान में रख के एमआरपी डाला जाता है, यानी Ankit मूल्य डाला जाता है। भैया अमर Ankit मूल्य कह दें इसको, हिंदी में लिख लेना Ankit मूल्य। तो क्या Ankit मूल्य बड़ा होगा या नहीं होगा? अगर लागत मूल्य दिया है तो Ankit मूल्य बड़ा लेके आना है। आपको क्या करना है, इसको बहुत बड़ा करना है। और जब बड़ा करना होता है तो ध्यान रखना बड़ा ऊपर रखना होता है, बड़ा ऊपर। और भाई जब एमआरपी दिया हो, Ankit मूल्य दिया हो और लागत लाना हो तो भैया छोटा करते चले जाना। तो हमेशा याद रखना छोटी संख्या ऊपर और बड़ी नीचे, ये करना होगा। बस इतनी सी बात ध्यान रख ली, सवाल के चीथड़े उड़ा के आओगे बच्चे पेपर में, क्योंकि ये साफ दिख रहा है भाई। अगर जैसे देखो यहां क्या दिया है हमें, लागत दिया है, इस छह सौ की बदौलत मुझे एमआरपी लाना है, मुझे Ankit मूल्य लाना है, एमआरपी लाना है। बच्चे यही तो पूछा है उसने, Ankit मूल्य बता दो।
तो 600 की हेल्प से मैं कैसे लाऊँगा बेटा? ये क्या है, Discount है, तो Discount को हमेशा 190 लिखेंगे। और ये क्या है, profit है, profit को हमेशा 100 120 लिखोगे, लिखोगे कि नहीं, बस इतनी बात बताओ। अब एमआरपी लाना है, लागत दे रखा है, एमआरपी लाना है तो बड़ी संख्या ऊपर करनी होगी दोनों ही केस में। तो भैया बड़ी संख्या ऊपर करूँगा तो इनमें बड़ी कौन सी है 100 और छोटी कौन सी है 90, और इनमें बड़ी कौन सी है 120 और छोटी कौन सी है 100। उत्तर आ गया रे, ये लो भाई आपका आंसर, ये लो भाई आंसर। तो भाई ये देखो तीन तिया नौ, तीन चौके बारह और तीन से ये कर रहा इंतजार, दो सौ चौका आठ सौ रुपया, ये आपका एमआरपी होगा। कुछ नहीं करना बच्चों, बहुत ही सिंपल है। क्या अगर आपको लागत मूल्य दिया है और अगर एमआरपी लाना है तो बड़ी संख्या ऊपर रखो, क्योंकि एमआरपी बड़ा मूल्य होता है। ठीक है, तो एक बार और समझा रहा हूँ बच्चे, एक बार और वैभव भाई एक बार फिर से समझो कि अगर आपको बस ध्यान देना सवाल में क्या दिया है, मुझे लागत दी है और उस पे बेटा प्रॉफिट परसेंट भी पता है और छूट भी पता है एमआरपी पर, लेकिन एमआरपी लेके आना है आपको। तो एमआरपी होता है बेटा लागत से तो बड़ा ही होगा। जब एमआरपी ला रहा हूँ तो मेरे को इससे बड़ा मूल्य लाना होगा, और बड़ा लाऊँगा तो बड़ी संख्या की गुणा छोटी का भाग, इनमें बड़ी कौन सी है 120, तो 120 की गुणा छोटी का भाग, यही किया है बच्चों। ठीक है, चलिए और बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, अपने आप कर दो, बिल्कुल same to same ditto question आ गया भाई, डिट्टो डिट्टो आ गया रे भाई। ये लो एमआरपी दे दिया बस इस बार, इस बार क्या दे दिया एमआरपी, और लाना क्या है सीपी लाना है, लागत लेके आनी है, लागत लानी है भाई, सीपी लेके आना। क्या वही सवाल है, फिर से पढ़ तो लो सर। कोई व्यक्ति किसी खिलौने की अंकित कीमत पर नगद मूल्य के लिए 10% छूट देता है, ठीक है, और उस पर इतना लाभ कमाता है, बिल्कुल वही तो सवाल है। आपको लागत दी है, वो सॉरी लागत पूछिए, Ankit दिया है तो भाई करो, एमआरपी 770 दिया है और इस पर आपको 10% छूट भी देनी है, 10% profit भी लेना है। छूट को 190 करते हैं, profit को 100 110 करते हैं। और भाई इसमें क्या करना है मेरे को, सीपी क्रय मूल्य छोटा आएगा, छोटा आएगा, इससे बहुत छोटा आएगा। तो कैसे करूं छोटा? इनमें छोटा ऊपर कर दो, छोटा हो जाएगा। इनमें छोटा ऊपर कर दो, छोटा सौ होगा। और बेटा ये रहा उत्तर, ये रहा उत्तर। भाई सौ से सौ काट दो, जीरो से जीरो काट दो, ग्यारह सत्ते सतहत्तर कर दो, नौ सत्ते तिरसठ कर दो, छह सौ तीस रुपया आपका आंसर। ये रहा बच्चों। इतना काम करना है बस, कभी दिक्कत ही नहीं आएगी, कभी दिक्कत नहीं आएगी इन सवालों में। मैं कह रहा हूं ना, कभी दिक्कत नहीं आएगी। क्या ये भी सेम सवाल है? बिल्कुल सेम टू सेम डिट्टो सवाल है भाई, डिट्टो। देखो तो सही, वस्तु के Ankit मूल्य पर पंद्रह परसेंट बट्टा देने के बाद, यानी सौ पिचासी कर दो बट्टे को तुरंत, और बीस परसेंट Profit है, सौ एक सौ बीस कर दो तुरंत, और सीपी कितना दे रखा है ये रहा, और हमें चाहिए एमआरपी। ध्यान दो, एमआरपी तो बहुत बड़ा होता है, किताब पे जो रेट डला होता है उससे बड़ा तो कुछ है ही नहीं। तो भाई करो बड़ा, एक सौ तिरपन लिखो, इसको ही तो बड़ा करना है, करो बड़ा। तो पहले सौ की गुणा पिचासी का भाग बड़ा ऊपर, यहां भी बड़ा करना भाई, बड़ा करना मत भूलना। ये हो गया बड़ा, ये रहा उत्तर। देखो बच्चों कितना सिंपल है, सत्रह पंजे सत्रह निम्मा, पांच से चौबीस बार चौबीस निम्मा दो सौ सोलह होते हैं। ये आ गया आपका एमआरपी, कहाँ है? ये रहा। कितना आसान है बच्चों, कितना आसान है। चलिए बहुत मजा आ रहा है ना बच्चों इन सवालों में। कैसी रही क्लास जरूर बताना बच्चों, जरूर बताना, ठीक है। आगे बच्चों क्या यही सवाल है? सेम टू सेम डिट्टो सवाल है, डिट्टो। सीपी एरा एमआरपी कितना होगा, बिल्कुल सेम। पांच परसेंट कमीशन Discount ही होता है, सौ पिचानवे, सौ एक सौ दस रख देना। और उत्तर भैया कल कराऊंगा, यहां से आगे, यहां से आगे कल कराऊंगा। आज की क्लास यहीं खत्म करता हूं। जरूर बाद में कमेंट करके बताना, क्योंकि हम लोगों को उत्साहवर्धन तभी होता है कि कितना बच्चों को समझ में आया, उनके कमेंट से ही पता चलता है हमें, ठीक है बच्चों। और ध्यान रखना, नौ जुलाई तक वैकेंसी आ जाएंगी, नहीं तो दस जुलाई से निकलवाने की कवायद शुरू हो जाएगी। नहीं आई तो निकलवानी कैसे है ये हमें कोशिश करनी है बच्चों, ठीक है। चलिए तो कुल मिलाकर के आज का, हाँ हिंदी खत्म हो गया बेटा, आज का क्लास यहीं खत्म करता हूं। Okay bye bye.